जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग रेलवे के एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाने वाले कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को देखेंगे और साथ ही साथ उन सवालों से जुड़े हुए संभावित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो रेलवे एनटीपीसी CBT-2 और रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। आप सभी से अनुरोध करेंगे कि आप क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को शेयर कीजिएगा ताकि अधिक संख्या में बच्चे क्लास में उपस्थित होकर क्लास का लाभ उठा सकें। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश राज्य विधानसभा की अनुमति के बिना कितनी अवधि तक लागू रह सकता है? आंसर कीजिएगा, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश राज्य विधानसभा की अनुमति के बिना कितनी अवधि तक लागू रह सकता है? तो फटाफट आंसर कीजिएगा, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश राज्य विधानसभा की अनुमति के बिना कितनी अवधि तक लागू रह सकता है? सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि अध्यादेश राज्यपाल के द्वारा भी जारी होता है और अध्यादेश राष्ट्रपति के द्वारा भी जारी होता है। तो याद रखना है कि अनुच्छेद कितना के तहत राज्यपाल के द्वारा अध्यादेश जारी होता है, याद है तो कमेंट कीजिएगा। और राष्ट्रपति के द्वारा कौन से आर्टिकल के तहत अध्यादेश जारी किया जाता है, तो आप याद रखिएगा आर्टिकल 123 के तहत, आर्टिकल 123 के तहत राष्ट्रपति जी अध्यादेश जारी करते हैं। जबकि अगर आपसे पूछेगा गवर्नर के बारे में तो याद रखना है अनुच्छेद 213, ठीक है। तो अनुच्छेद 213 के अनुसार राज्यपाल अध्यादेश जारी करते हैं। तो पहला सवाल तो आप ये याद रखेंगे कि राज्यपाल द्वारा जारी किया जाता है अध्यादेश अनुच्छेद 213 के अनुसार, राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी किया जाता है आर्टिकल 123 के अनुसार। आगे समझ में। अब दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, तो आपको याद रखना है कि राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश राज्य विधानसभा की अनुमति के बिना छः सप्ताह से अधिक लागू नहीं रह सकता है। यानी सही आंसर क्या होगा, मैक्सिमम छः सप्ताह तक लागू होता है, आप याद रखेंगे। आया समझ में? तो याद रखना है राज्यपाल द्वारा अनुच्छेद 213 के अनुसार अध्यादेश जारी किया जाता है और यह अध्यादेश विधानमंडल की बैठक आरंभ होने से छः सप्ताह के पश्चात लागू नहीं रहता है, याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा आप जान आप जानते होंगे राज्यपाल से बहुत सारा सवाल पूछता है। आपसे पहले तो पूछेगा राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम एज कितना होना चाहिए, तो आप जानते हैं कि राज्यपाल बनने के लिए मिनिमम एज 35 साल होना चाहिए, राष्ट्रपति बनने के लिए 35 साल, उपराष्ट्रपति बनने के लिए 35 साल, गवर्नर बनने के लिए 35 साल। आया समझ में? और आपको पता होगा केंद्र में जिस प्रकार राष्ट्र का प्रमुख राष्ट्रपति होते हैं तथा शासन के प्रमुख प्रधानमंत्री होते हैं, उसी प्रकार राज्यों में राज्य के प्रमुख राज्यपाल तथा शासन का प्रमुख मुख्यमंत्री होता है, ठीक है, याद रखिएगा। और याद रखेंगे कि आर्टिकल 155 बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। आर्टिकल 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है किसके अनु-, किसके द्वारा, तो ये आपसे पूछेगा। आर्टिकल 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति होती है राष्ट्रपति के द्वारा। तो यही आपसे पूछेगा कि राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं, तो आप याद रखेंगे कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। अनुच्छेद कितना के अनुसार? तो अनुच्छेद 155 के अनुसार। आ रहा है समझ में? तो जगह नहीं है तो आप शॉर्ट में ऐसे ही याद रखेंगे कि आर्टिकल 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति, याद रखेंगे। और याद रखना है कि संविधान के अनुसार एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है, यानी एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बन सकता है, यह आप याद रखिएगा। आया समझ में? इसके अलावा आपको याद रखना है राज्यपाल का टर्म कितना होता है, राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है। तो जनरली यानी सामान्यतः राज्यपाल का कार्यकाल पाँच साल होता है। कितना होता है? कार्यकाल पाँच साल होता है। लेकिन मुख्य बात यह है कि राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करते हैं। इसका मतलब है कोई ज़रूरी नहीं है कि राज्यपाल पाँच साल काम करेंगे, राष्ट्रपति को जब मन करेगा राज्यपाल को हटा सकते हैं, रा-, राज्यपाल का तबादला कर सकते हैं। समझ में आया? तो आपको याद रखना है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करता है। ठीक है, समझ में आया? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको याद रखना होगा कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करते हैं, ये किस आर्टिकल में लिखा है, तो ये भी पूछ सकता है। ठीक है, तो आप लिख, आप याद रखिएगा कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करते हैं कौन? गवर्नर। आया समझ में? तो एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का गवर्नर बन सकता है। गवर्नर पाँच साल के लिए होता है, लेकिन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करते हैं, याद रखना है। ठीक है, और आर्टिकल 156 के अनुसार यह प्रावधान किया गया है कि राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करेंगे, यानी राष्ट्रपति जब चाहे तब राज्यपाल को तबादला कर सकते हैं, राज्यपाल को हटा सकते हैं, याद रखिएगा। आया समझ में? तो क्लास को एक बार फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि क्लास को थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके। अगला सवाल, राज्य विधानमंडल की सदस्यता के लिए योग्यता का निर्धारण संविधान के अनुच्छेद 173 के तहत दिया गया है, यह किसके अंतर्गत आता है? तो आंसर कीजिएगा, यह किसके अंतर्गत आता है? यानी राज्य विधानमंडल की सदस्यता के लिए जो योग्यता है उसके बारे में आर्टिकल 173 में डिस्कस किया गया है। तो आर्टिकल 173 किसके अंतर्गत आता है ऐसा आपसे पूछ रहा है। तो काफ़ी आसान सवाल है, आंसर कीजिएगा। ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? राज्य सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है। बाकी आप जान रहे हैं मौलिक अधिकार, यूनियन गवर्नमेंट, नीति निर्देशक तत्व, तो ये सब आंसर नहीं हो सकता, आप समझ सकते हैं। तो आंसर क्या होगा? राज्य सरकार। ठीक है, तो याद रखना है क्योंकि अनुच्छेद 173 किस में आएगा? राज्य सरकार के अंतर्गत आएगा, है ना। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना है, देखिए आपको याद ऐसे रखना है कि राज्य विधानमंडल, ठीक है, राज्य विधानमंडल की सदस्यता के लिए योग्यता का निर्धारण अनुच्छेद 173 में है और यह राज्य सरकार के अंतर्गत आता है। ठीक, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ऐसे बनेगा, आपको याद रखना है कि राज्य विधानमंडल का उल्लेख किस भाग में है। तो आप याद रखिएगा भाग छः में राज्य विधानमंडल का उल्लेख है। कहाँ से कहाँ तक? अनुच्छेद 168 से 212।
ठीक है, अनुच्छेद 168 से 212 याद रखना है, अनुच्छेद 168 से 212 तक राज्य विधानमंडल के बारे में डिस्कस किया गया है भाग छः में। ठीक है, यानी यह राज्य सरकार के अंतर्गत आता है। आया समझ में? ठीक, अब देखिए यहाँ से सवाल क्या पूछ सकता है राज्य विधानमंडल से। याद ये रखना है कि केंद्रों की तरह, यानी जिस प्रकार केंद्र में केंद्र में आप जानते हैं कि संसदीय प्रणाली को अपनाया गया है, लोकसभा राज्यसभा है, है ना, तो वैसे ही याद रखना है जिस प्रकार केंद्र में संसदीय प्रणाली को अपनाया गया है उसी प्रकार राज्य में भी संसदीय प्रणाली को अपनाया गया है। और राज्य विधानमंडल होता क्या है, तो आपको याद रखना है कि राज्य विधानमंडल इंपॉर्टेंट सवाल है, राज्य विधानमंडल राज्य सरकार का विधायिका होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा राज्य विधानमंडल क्या है, तो राज्य सरकार का विधायिका है। अब विधायिका क्या होता है आपको पता है तो कमेंट कीजिएगा। राज्य सरकार का विधायिका है, तो आपको याद रखना है कि राज्य सरकार का विधायिका किसे कहा जाता है, तो राज्य विधानमंडल को राज्य सरकार का विधायिका कहा जाता है, जिसमें गवर्नर, विधान परिषद और विधानसभा आते हैं। किसी किसी राज्य में विधान परिषद नहीं होता है तो वहाँ पर विधानमंडल राज्यपाल और विधानसभा से मिलकर बनता है। यानी याद रखना है कि विधानमंडल जो है, राज्य विधानमंडल जो है, राज्य विधानमंडल किससे मिलकर बनता है, तो याद रखेंगे कि राज्य विधानमंडल विधान परिषद, विधानसभा और राज्यपाल से मिलकर बनता है। तो बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहां पर विधान परिषद नहीं है, तो वहां पर विधानमंडल कैसे बनेगा, तो वहां पर विधानमंडल राज्यपाल और विधानसभा से मिलकर बनता है। आया समझ में? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आप याद रखिएगा। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 168 के अनुसार प्रत्येक राज्य का अपना एक विधानमंडल होगा। तो अगर सवाल पूछता है कि कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक राज्य का अपना एक विधानमंडल होगा, तो आर्टिकल 168 के अनुसार प्रत्येक राज्य का अपना एक विधानमंडल होगा। विधानमंडल का निर्माण विधानसभा एवं राज्यसभा से मिलकर होगा। लेकिन जहां पे द्विसदनीय व्यवस्था है वहां पे राज्यपाल, विधान परिषद और विधानसभा के द्वारा विधानमंडल का निर्माण होता है। आया समझ में? तो क्लास को फटाफट एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा आप लोग। चलिए अगला सवाल देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद 211 के तहत विधायिका में चर्चा पर प्रतिबंध लगाया गया है, यह किसके अंतर्गत आता है? आंसर कीजिएगा, संविधान के अनुच्छेद 211 के अनुसार विधायिका में चर्चा पर प्रतिबंध लगाया गया है, यह किसके अंतर्गत आता है? आपको सिर्फ यही याद रखना है कि भाग कौन सा भाग किस अनुच्छेद से लेके किस अनुच्छेद तक है। अगर आपको ये पता है कि अनुच्छेद 211 किसके अंतर्गत आता है तो आप आराम से आंसर कर सकते हैं। क्योंकि देखिए राज्य का नीति निर्देशक तत्व तो आपको हम पढ़ा चुके हैं कि राज्य का नीति निर्देशक तत्व तो आयरलैंड से लिया गया है। कहाँ से कहाँ तक है? आर्टिकल 36 से इक्यावन तक है। इसमें तो हो नहीं सकता है क्योंकि आर्टिकल 36 से इक्यावन तक है राज्य का नीति निर्देशक तत्व। मूल अधिकार आप जानते हैं भाग तीन में अनुच्छेद 12 से 35 तक है, ये भी नहीं हो सकता है। संघ सरकार, संघ सरकार आप जानते हैं आर्टिकल बावन से लेकर आर्टिकल एक तक संघ सरकार का उल्लेख है भाग पाँच में, तो ये भी नहीं हो सकता है, ठीक है। अब बचा क्या? राज्य। राज्य सरकार का उल्लेख भाग छः में है, आर्टिकल एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस के बीच में। तो दो सौ ग्यारह क्या आया? एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस के बीच में आया, इसका मतलब है आंसर क्या होगा? राज्य सरकार। तो आपको याद क्या रखना है, ठीक है, जनरली याद रखना है। देखिए हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, ठीक है, यहीं पे लिख देते हैं जो इंपॉर्टेंट बनेगा, ध्यान से देखिएगा। भाग आपसे पूछेगा कौन सा भाग में क्या है और कौन सा आर्टिकल रिलेटेड है। पहला भाग में आप जानते हैं भाग एक में क्या बताया गया है, भारत और राज्य क्षेत्र के बारे में बताया गया है भाग एक में। भाग एक आर्टिकल एक से चार तक है। भाग दो अगर आपसे पूछेगा तो भाग दो में नागरिकता का उल्लेख है, आप जानते हैं भाग दो में नागरिकता का उल्लेख है और भारत में एकल नागरिकता पाया जाता है, अमेरिका में दोहरी नागरिकता पाया जाता है। भारत में नागरिकता का प्रावधान ब्रिटेन से लिया गया है। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के तहत नागरिकता का उल्लेख है, तो याद रखिएगा अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक नागरिकता का उल्लेख है भाग दो के अंतर्गत, आप याद रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए मौलिक अधिकार, बहुत अच्छा सवाल है। मौलिक अधिकार को भाग तीन में रखा गया है। भाग तीन को क्या कहा जाता है? संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है? तो मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। और वर्तमान में छः मौलिक अधिकार है, पहले सात मौलिक अधिकार हुआ करता था, लेकिन संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया है, आप जानते हैं। तो वर्तमान में छः मौलिक अधिकार है, आप याद रखेंगे। तो भाग तीन अमेरिका से लिया गया है और कौन सा अनुच्छेद है तो आपको याद रखना है बारह से पैंतीस, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मौलिक अधिकार का उल्लेख है, आपको याद रखना है। आया समझ में? तो ऐसे याद रखेंगे। इसके अलावा राज्य के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से लिया गया है। राज्य का नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिया गया है? तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है राज्य का नीति निर्देशक तत्व। और ये किस भाग में है? तो आपको याद रखना है भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख है। अनुच्छेद पूछेगा तो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख है, आपको याद रखना है। आया समझ में? तो याद रखिएगा अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख भाग चार के अंतर्गत मिलता है। अब आता है मौलिक कर्तव्य, ठीक है, नीचे बता रहे हैं आपको याद रखना है मौलिक कर्तव्य या मूल कर्तव्य। मूल कर्तव्य कहाँ से लिया गया है? तो रूस से लिया गया है मौलिक कर्तव्य। आपको याद रखना है कि मौलिक कर्तव्य रूस के संविधान से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य आर्टिकल इक्यावन कौ में है, याद रखेंगे अनुच्छेद इक्यावन कौ में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख है, ठीक है। भाग चार कौ में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख है। संविधान में, मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य नहीं था। आपको याद रखना है कि मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य नहीं था, लेकिन सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। तो याद रखिएगा ये सब सवाल बहुत पूछता है कि मूल संविधान में कितना मौलिक कर्तव्य था, तो मूल संविधान में जीरो मौलिक कर्तव्य था, लेकिन सरदार स्वर्ण सिंह समिति, याद रखिएगा अच्छे से लिख लीजिएगा, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान में जोड़ा जाता है, ठीक है, समझ में आया। और बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में, तो ये सब आप पढ़ चुके हैं, तो आपको याद रखना है मौलिक कर्तव्य रूस के संविधान से लिया गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में।
बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। आर्टिकल इक्यावन क में मौलिक कर्तव्य है, भाग चार का क में मौलिक कर्तव्य है, दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। अगर पूछेगा बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा कितने मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, तो बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, लेकिन वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। समझ में आया? तो याद रखिएगा वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, लेकिन बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा, ठीक है, दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य 2002 ईस्वी में छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है, आप याद रखेंगे। आया समझ में? तो फटाफट आपको हम बता रहे हैं, ध्यान दीजिएगा और रेगुलर रहिएगा तो ये सब सारे सवाल आपको याद हो जाएंगे। संघ का उल्लेख भाग पाँच में संघ का उल्लेख है। संघ का उल्लेख कहाँ पे है? तो आप याद रखेंगे भाग पाँच में संघ का उल्लेख है। और आर्टिकल बता ही चुके हैं आपको, आर्टिकल आर्टिकल इक्यावन से लेके, सॉरी आर्टिकल बावन से लेके कहाँ तक है, एक सौ इक्यावन तक। आर्टिकल बावन से एक सौ इक्यावन तक याद रखना है, संघ का उल्लेख है भाग पाँच में। इसी प्रकार राज्य का उल्लेख याद रखना है भाग छः में है, आर्टिकल एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक राज्य का उल्लेख है। ठीक है, अब आपसे पूछ सकता है पंचायत, तो पंचायत भी इंपॉर्टेंट है, आप जानते हैं पंचायत, पंचायत किस में है, भाग नाइन में पूछेगा तो भाग नाइन में याद रखेंगे, पंचायत भाग नाइन में है, अनुसूची ग्यारह में जोड़ा गया था तो अनुसूची ग्यारह, पंचायत जो है भाग नौ अनुसूची ग्यारह याद रखना है। बलवंत राय मेहता समिति किससे जुड़े हुए हैं? तो पंचायती राज सिस्टम से जुड़े हुए हैं, याद रखेंगे। और आर्टिकल 40 के अंतर्गत क्या होता है, पंचायत का गठन होता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा पंचायत का उल्लेख भाग नौ में है, अनुसूची ग्यारह में है, ठीक है। और बलवंत राय समिति का संबंध किससे है? पंचायती राज सिस्टम से संबंधित है, आप याद रखेंगे। और भारत में पहली बार पंचायती राज सिस्टम राजस्थान के नागौर जिले में दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को किया गया था। समझ में आया? तो याद रखेंगे भारत में पहली बार पंचायती राज सिस्टम दो अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर जिले में शुरू किया गया था। आ गया समझ में? इंपॉर्टेंट है तो आप याद रख लीजिएगा। इसके अलावा निर्वाचन बहुत पूछता है तो आपको याद रखना है निर्वाचन, निर्वाचन किस भाग में है तो आपको हम पढ़ा चुके हैं निर्वाचन आयोग भाग पंद्रह में है, है ना। तो निर्वाचन किस भाग में है तो आप याद रखिएगा निर्वाचन भाग पंद्रह में है। और आर्टिकल तीन सौ चौबीस याद रखना है, निर्वाचन अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस तक उल्लेखित है। तो निर्वाचन अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस तक उल्लेखित है, याद रखना है। और भाग पंद्रह में निर्वाचन है। निर्वाचन आयोग का गठन 25 जनवरी 1950 को किया गया था, याद रखेंगे। ठीक है, तो इतना सवाल यहाँ से याद रखिए। और भी है जैसे आपातकाल, फिर आपसे पूछ सकता है संविधान संशोधन किस भाग में है, तो आपको पूरा याद रखना होगा कि संविधान संशोधन भाग 20 में है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ से जुड़ा हुआ है संविधान संशोधन। आपातकाल ऐसे ही पूछ देगा तो आपातकाल जर्मनी के बीमर संविधान से लिया गया है। आपातकाल का जो प्रबंध है या आपातकाल का जो व्यवस्था है ये भाग 18 में डिस्कस किया हुआ है, आपातकाल भाग 18 में है और अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक आपातकाल का उल्लेख है। आया समझ में? और संविधान संशोधन दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है, याद रखेंगे। ठीक है, तो क्लास को फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें। तो प्लीज़ क्लास को सपोर्ट कीजिएगा।
अगला सवाल, maximum prescribed number of members of the state legislative assembly what is it? राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या क्या है? तो आंसर कीजिएगा, राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या क्या है? तो सही आंसर क्या होगा? 500। याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। एक तो ये ऐसे डायरेक्टली पूछेगा कि राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या कितनी है, तो 500। पहला सवाल तो ये हुआ, ये हुआ। दूसरा आपसे पूछेगा किस अनुच्छेद में ये डिस्कस किया गया, तो याद रखना है अनुच्छेद 170, 169 आप या, आप याद रखिएगा, 170 याद रखिएगा, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सौ उनहत्तर सत्तर, एक सौ उनहत्तर के अनुसार क्या होता है, विधान परिषद का निर्माण या फिर विधान परिषद का उत्साधन होता है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार। तो याद रखिएगा आर्टिकल 169 विधान परिषद से जुड़ा हुआ है, विधान परिषद का निर्माण और विधान परिषद का उत्साधन आर्टिकल 169 में डिस्कस किया गया है। लेकिन आर्टिकल 170 राज्य विधानसभा से जुड़ा हुआ है, तो याद रखना है अनुच्छेद 170 के अनुसार किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 500 और न्यूनतम संख्या 60 है। आया समझ में? तो ये सवाल पूछेगा तो आप याद रखिएगा आर्टिकल 170 के अनुसार विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 500 और न्यूनतम संख्या कितना होता है, तो न्यूनतम संख्या 60 है। ठीक है, लेकिन कुछ कुछ राज्य अपवाद भी है जहाँ पे न्यूनतम संख्या 60 से कम ही है। ठीक है, समझ में आया? तो पूछता है, जैसे कि आप जानते हैं कि मिजोरम, मिजोरम में 40 ही सीट है, मिजोरम में विधानसभा का 40 सीट है, जबकि होना कितना चाहिए, न्यूनतम 60 होना चाहिए। लेकिन कुछ राज्य इसका अपवाद है, जैसे मिजोरम में 40 है, सिक्किम में 32 है, समझ में आ रहा है, गोवा में 40 है, तो ये अपवाद भी है। याद रखना है आपको कि राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या 500 और न्यूनतम संख्या 60 है आर्टिकल 170 के अनुसार। ठीक, और चौरासीवां संविधान संशोधन के द्वारा, ये भी याद रखिएगा, एटी फोर्थ संशोधन बहुत पूछा गया सवाल है, चौरासीवां संविधान संशोधन के द्वारा ये कब पारित किया गया था, तो पहली बात 2001 में। तो चौरासीवां संविधान संशोधन 2001 द्वारा याद रखना है कि वर्ष 2026 तक विधानसभा का और लोकसभा का जितना भी सीट है उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं किया जाएगा, तो ये पूछेगा। ठीक है, तो याद रखिएगा चौरासीवां संविधान संशोधन 2001, इसके अनुसार क्या हुआ था, 2026 तक, 2026 तक याद रखना है कि सीट में कोई चेंज नहीं, लोकसभा और विधानसभा के सीट में चेंजिंग नहीं। ठीक है, लोकसभा एवं विधानसभा इंपॉर्टेंट सवाल है, आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है, तो 2026 तक लोकसभा एवं विधानसभा सीट में परिवर्तन नहीं, तो यहाँ जगह नहीं है तो हम इधर लिख दे रहे हैं। ठीक है, सीटों में परिवर्तन नहीं होगा, यानी जितना पहले है उतना ही होगा। ठीक है, परिवर्तन नहीं आपको याद रखना है। ठीक है, समझ में आ गया। 2026 के बाद क्या होगा, लोकसभा का सीट भी बढ़ाया जाएगा और विधानसभा का सीट भी बढ़ाया जाएगा, लेकिन 2026 तक कोई भी सीट में परिवर्तन नहीं होगा। तो आप याद रखिएगा चौरासीवां संविधान संशोधन 2001 द्वारा 2026 तक सभी लोकसभा एवं विधानसभा की सीट जो है वो सेम रहेगी, उसमें कोई भी तरह का परिवर्तन नहीं किया जाएगा, याद रखेंगे। आया समझ में? ठीक है। और विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है पता है आपको? राज्य विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो याद रखेंगे कार्यकाल पाँच साल होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा राज्य विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच साल होता है। ठीक है, कार्यकाल कितना होता है? पाँच साल। और मिनिमम एज कितना होना चाहिए विधानसभा के सदस्य बनने के लिए? तो आपको याद रखना है कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम एज पच्चीस साल होना चाहिए। ठीक है, जैसे आप जानते हैं कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम पच्चीस साल होना चाहिए, वैसे ही आपको याद रखना है कि विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल बनने के लिए मिनिमम पच्चीस साल होना चाहिए। आया समझ में? तो याद रखिएगा अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर के अनुसार विधानसभा सदस्य के योग्यता के बारे में बताया गया है और राज्य विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच साल और एज जो होगा मिनिमम पच्चीस साल होना चाहिए, आप याद रखिएगा। आया समझ में? ठीक है, बहुत पूछता है तो आप याद रखिएगा। इसके अलावा एक सवाल यहाँ पे ये भी ध्यान दीजिएगा कि विधानसभा को राज्य सूची के विषय में कानून बनाने का अधिकार है। तो अगर आपसे पूछेगा राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है, तो राज्य सूची के अंतर्गत जो भी विषय आएगा तो याद रखना है राज्य सूची के विषयों पर कानून कौन बनाता है, तो विधानसभा बनाता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने, कानून बनाता है या कानून बनाने का अधिकार है। ठीक है, तो आपसे पूछेगा कि राज्य सूची के विषयों पर कानून कौन बनाता है, तो याद रखिएगा विधानसभा, राज्य विधानसभा राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाता है। ठीक है, वर्तमान में राज्य सूची में कितना विषय है, तो वर्तमान में राज्य सूची के अंतर्गत इकसठ विषय है और समवर्ती सूची के अंतर्गत बावन विषय है, आप याद रखिएगा। आ गया समझ में? तो ये सब पूछता है। और ये भी याद रखेंगे कि विधानसभा का अवधि पाँच साल होता है। ठीक है, विधानसभा का अवधि क्या होता है, पाँच साल होता है। लेकिन यदि राज्यपाल उचित समझे तो पाँच वर्ष की अवधि से पहले भी विधानसभा का विघटन हो सकता है। आ गया समझ में? तो राज्य विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है, पाँच साल, लेकिन जरूरत पड़ने पर ये पाँच साल से पहले भी विघटित हो सकता है, तो आप ये याद रखिएगा। ठीक है, तो आप याद रखिएगा विघटन हो सकता है। ठीक है, क्या लिख दें यहाँ पे जो आपके लिए सही रहेगा, तो आप याद रखिएगा कि विघटित हो सकता है। ठीक है, समझ में आया? राज्यपाल द्वारा विघटन, आप याद रखिएगा कि राज्यपाल द्वारा समय से पहले विघटन, ठीक है, या पाँच वर्ष से पहले विघटन। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आप लिंक करके पढ़िएगा क्योंकि एग्जाम में फिर पूछेगा तो आपसे गलती हो जाएगा ये सब सवाल या फिर छूट जाएगा, तो इसलिए अगर आप लिंक करके पढ़ेंगे तो आप आराम से आंसर कर पाएंगे। तो याद रखिएगा राज्य विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच साल होता है, लेकिन कुछ विशेष परिस्थिति में राज्यपाल द्वारा पाँच वर्ष से पहले विघटित, विघटन इसका जो है या विघटित जो होता है ये हो जाता है, यानी इसका विघटन संभव है। ठीक है, चलिए तो अब अगला सवाल देख लेते हैं। सही आंसर याद रखना है पाँच सौ मैक्सिमम सदस्य राज्य विधानसभा में। ठीक है, अगला सवाल, which of the following state legislative assembly has the maximum number of members. आपको बताना है कौन सा राज्य है जहां पर विधानसभा में सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है। तो आंसर कीजिएगा किस राज्य में विधानसभा के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है। तो आप आंसर कर सकते हैं कौन सा राज्य है जहां पर विधानसभा के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है। तो आराम से आंसर करेंगे उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में विधानसभा के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है। कितना है आप कमेंट कीजिए, तब तक आपको हम राज्यपाल, राज्यसभा और लोकसभा का बता रहे हैं, ठीक है। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा का मैक्सिमम सीट कितना है और लोकसभा का मैक्सिमम सीट कितना है, एल लिख देते हैं सिर्फ, तो याद रखिएगा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में लोकसभा का मैक्सिमम सीट है याद रखना अस्सी। उत्तर प्रदेश में लोकसभा का सबसे अधिक सीट कितना है, अस्सी, ठीक है। महाराष्ट्र में कितना सीट है लोकसभा का, अड़तालीस, याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में लोकसभा का सबसे अधिक सीट है अस्सी, ठीक है, बाद में लिखा देते हैं, पहले ये याद रखिएगा उत्तर प्रदेश में लोकसभा से अस्सी सीट है और राज्यसभा से इकतीस सीट है। समझ में आया, राज्यसभा से इकतीस सीट है, ये समझ में आ गया। अब पूछा क्या गया है कि विधानसभा में उत्तर प्रदेश से कितना सीट है, तो आपको याद रखना है यूपी विधानसभा में चार सौ तीन निर्वाचित सदस्य और एक राज्यपाल द्वारा मनोनीत आंग्लो इंडियन सदस्य हैं। यानी कुल मिला के बोल सकते हैं कि उत्तर प्रदेश विधानसभा में सबसे अधिक सदस्य है कितना, चार सौ चार। आया समझ में? तो आपको याद रखना है कि विधानसभा में सदस्यों की सर्वाधिक संख्या उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी है, चार सौ चार है, आप याद रखिएगा। लेकिन अगर पूछेगा उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीट कितना है, अस्सी, राज्यसभा की सीट कितना है, ठीक है, इकतीस, ये भी आप याद रखिएगा, पूछता है एग्जाम में, ध्यान दीजिएगा। अभी हम लोकसभा सीट पहले लिख रहे हैं क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट बनेगा आपके एग्जाम में। लोकसभा सीट यहाँ पे पूछेगा आपसे, ठीक है। तो आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीट कितना है बताइएगा, तो अभी तुरंत पढ़ें अस्सी। उत्तर प्रदेश में लोकसभा का सीट कितना है आप याद रखेंगे अस्सी, ठीक है। आंसर कीजिएगा। महाराष्ट्र में लोकसभा का सीट कितना है, फटाफट आंसर कीजिएगा। महाराष्ट्र में लोकसभा का सीट कितना है, अड़तालीस, याद रखेंगे। महाराष्ट्र में लोकसभा का सीट कितना है, अड़तालीस, ठीक है। वेस्ट बंगाल में लोकसभा का सीट कितना है, तो आपको याद रखना है बयालीस। पश्चिम बंगाल में लोकसभा का सीट कितना है, बयालीस। बिहार में लोकसभा का सीट कितना है, बिहार बहुत इंपॉर्टेंट पूछता है यहाँ से। बिहार में लोकसभा का सीट कितना है, तो चालीस। आ रहा है समझ में, क्लोज है वेस्ट बंगाल से, आप देख लीजिए, है ना। तो याद रखना है कि वेस्ट बंगाल में लोकसभा का बयालीस सीट है, बिहार में लोकसभा का चालीस सीट है। आ गया समझ में। अब देखिए एक ऑप्शन क्या लिखा, आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश याद है तो कमेंट कीजिएगा। आंध्र प्रदेश में लोकसभा का कितना सीट है, पच्चीस सीट है। तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में लोकसभा का पच्चीस सीट है। किसका है, लोकसभा का। तो आंध्र प्रदेश में लोकसभा का पच्चीस सीट है, आपको याद रखना है। आ गया समझ में, ठीक है। अब देखिए राज्यसभा से सवाल पूछ सकता है, क्योंकि राज्यसभा और लोकसभा दोनों से सवाल पूछता है कि सीट कहाँ पे राज्य है, कहाँ पे ज़्यादा सीट है, क्रम में आपको सजाने भी दे सकता है कभी, ठीक है। तो आपसे अगर पूछेगा राज्यसभा में तो कमेंट कीजिएगा राज्यसभा में उत्तर प्रदेश का कितना सीट है।
ठीक है, तो आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश का राज्यसभा में सबसे अधिक सीट है इकतीस। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश के तरफ से राज्यसभा में सबसे अधिक सीट है उत्तर प्रदेश का इकतीस। महाराष्ट्र का राज्यसभा में कितना सीट है? तो याद रखना है उन्नीस। महाराष्ट्र का राज्यसभा में नाइनटीन सीट है। पश्चिम बंगाल का पूछेगा पश्चिम बंगाल का राज्यसभा में कितना सीट है, तो आप याद रखिएगा पश्चिम बंगाल का राज्यसभा में सोलह सीट है। कितना है? सोलह। पश्चिम बंगाल का राज्यसभा में सोलह सीट है। बिहार का भी सेम है, तो इसलिए याद रखिएगा पश्चिम बंगाल और बिहार दोनों का राज्यसभा में कितना सीट है? सोलह सीट है। आ गया समझ में? तो आप याद रखिएगा उत्तर प्रदेश का राज्यसभा में इकतीस सीट है, महाराष्ट्र का राज्यसभा में उन्नीस सीट है, वेस्ट बंगाल और बिहार का, का राज्यसभा में सोलह सोलह सीट है। और आंध्र प्रदेश का सीट कितना होगा याद है तो बताएंगे। आंध्र प्रदेश का कितना सीट है? तो आंध्र प्रदेश का राज्यसभा में ग्यारह सीट है, तो काफ़ी कम है। आया समझ में? आंध्र प्रदेश का राज्यसभा में ग्यारह सीट है, आप याद रखिएगा। आ गया समझ में? तो क्लास को फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिएगा, यहाँ से आपके एग्जाम में सवाल पूछ सकता है। ठीक है, तो ये आंसर समझ में आ गया कि विधानसभा सदस्यों की संख्या मैक्सिमम उत्तर प्रदेश में है, याद रखेंगे। अगला सवाल, the term of office of the Jammu and Kashmir legislative assembly is. Jammu Kashmir विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो आंसर कीजिएगा जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है, है ना। तो हम लोग अभी पढ़ ही चुके हैं कि विधानसभा, विधानसभा के बारे में कि विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है। ठीक है, पाँच साल होता है, लेकिन पाँच साल से पहले विधानसभा भंग हो सकता है। ठीक है, पच्चीस साल का न्यूनतम आयु होना चाहिए विधानसभा का सदस्य बनने के लिए, है ना। और विधानसभा की सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ, न्यूनतम संख्या साठ होती है। और इस सवाल का आंसर क्या होगा? तो याद रखेंगे जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल पहले होता था छः साल, लेकिन अब कितना होता है? पाँच साल होता है। तो ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे बच्चे गलती करेंगे ये सोच के कि जम्मू कश्मीर है तो सब जगह पाँच होता है तो जम्मू कश्मीर में छः होगा, लेकिन हो जाएगा गलत, क्योंकि अब ये चेंज हो गया है। तो आपको याद रखना है, यहाँ से सवाल यही याद रखना है कि दो हज़ार उन्नीस से पहले जम्मू कश्मीर एक द्विसदनीय विधायिका था। जम्मू कश्मीर क्या था? एक द्विसदनीय विधायिका था दो हज़ार उन्नीस तक, ठीक है। लेकिन अब जम्मू कश्मीर जो है, मतलब जम्मू कश्मीर जो है दो हज़ार उन्नीस तक द्विसदनीय विधायिका था। इसका मतलब जम्मू कश्मीर में विधानसभा भी था और विधान परिषद भी था। आ रहा है समझ में? जम्मू कश्मीर में पहले विधानसभा भी था, आपको पढ़ाए थे ना विधानमंडल के बारे में, विधानसभा भी था और प्लस क्या था, विधान परिषद भी था, विधान परिषद भी था, दोनों था। याद रखेंगे जब जम्मू कश्मीर राज्य हुआ करता था तब जम्मू कश्मीर में विधानसभा और विधान परिषद दोनों हुआ करता था। इसका मतलब जम्मू कश्मीर एक द्विसदनीय विधायिका था। कब? दो हज़ार उन्नीस तक। लेकिन अभी क्या है, अभी याद रखना है कि जम्मू कश्मीर में सिर्फ विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है, पाँच वर्ष का होता है। अब ये जो विधान परिषद है ये हट गया है, ये क्या है, हट गया है। तो अब सिर्फ क्या क्या है यहाँ पे, विधानसभा है। इसका मतलब जम्मू कश्मीर अब क्या है, जम्मू कश्मीर अब एक मंडलीय है, समझ में आया, यानी एक सदनीय है। आया समझ में? तो अभी आपको याद रखना है कि जम्मू कश्मीर एक सदनीय है, पहले द्विसदनीय हुआ करता था।
जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो आपको याद रखना है कि वर्तमान में पूछा है तो जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। समझ में आया? और पहले कितना था 2019 से पहले? तो याद रखना है पहले छः वर्ष था। आया समझ समझ में? आ गया समझ में? तो याद रख लीजिएगा कि 2019 से पहले जम्मू कश्मीर में एक द्विसदनीय विधायिका था जो विधानसभा और विधान परिषद से मिलकर बना था, लेकिन वर्तमान में जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल याद रखना है कितना है, पाँच वर्ष है, पहले छः वर्ष का हुआ करता था। आ गया समझ में? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, पूछ देगा एग्जाम में, ठीक है। तो क्लास अच्छा लग रहा होगा तो क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे आंसर गलत लिखा है, ठीक है, ये पुराना वाला लिख दिया है, ठीक है, कि छः वर्ष, पहले छः वर्ष हुआ करता था, अभी याद रखना है कि अभी पाँच वर्ष, अभी कितना होता है, पाँच वर्ष होता है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला सवाल, if a party has an absolute majority in the legislative assembly of a state, if not by whom will the governor act. अगर किसी राज्य के विधानसभा में किसी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है तो राज्यपाल किसके द्वारा कार्य करेंगे? ठीक है, तो वही आपसे पूछ रहा है कि अगर कोई राज्य विधानसभा है उसमें किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है, मेजोरिटी नहीं मिलता है, तो इस सिचुएशन में राज्यपाल जो है वो क्या कार्य करेंगे, ये आपसे पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए पूर्व मुख्यमंत्री की सलाह पर, option number B prime minister prime minister की सलाह पर, ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रपति की सलाह पर, ऑप्शन नंबर डी अपने विवेक द्वारा। तो आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा अपने विवेक द्वारा, ठीक है। तो याद रखेंगे अगर किसी राज्य के विधानसभा में किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिलेगा तो राज्यपाल किसके द्वारा कार्य करेंगे? तो अपने विवेक के द्वारा कार्य करेंगे, आप याद रखिएगा। आप जानते हैं कि विधानसभा का कार्यकाल पाँच साल होता है, लेकिन यदि राज्यपाल उचित समझे तो पाँच वर्ष की अवधि से पहले ही विधानसभा का विघटन कर सकता है। सामान्यतः ऐसा राज्य मंत्रिपरिषद की सलाह पर राज्यपाल द्वारा किया जाता है। इसके अलावा आप जानते ही हैं कि संवैधानिक विफलता के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है, याद है कि नहीं? नीचे लिख देते हैं। आप जानते होंगे कि राष्ट्रपति शासन राज्यों में क्या लगता है? राष्ट्रपति शासन लगता है, यानी राष्ट्रपति शासन यानी कौन सा आर्टिकल, कमेंट कीजिएगा। राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगता है तो किस अनुच्छेद के तहत? तो याद रखना है कि राज्यों में राष्ट्रपति शासन आर्टिकल 356 के तहत लगता है, ठीक है। तो याद रखना है अनुच्छेद 356 के तहत, या अनुच्छेद 356 कहाँ लगता है? तो आपको याद रखना है कि अनुच्छेद 356 राज्यों में लगता है, जिसे राष्ट्रपति शासन कहा जाता है। सबसे पहले आ, सबसे पहले राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगा था? तो आपको याद रखना है पंजाब में, ठीक है। तो पहली बार राष्ट्रपति शासन कहाँ लगा था? तो पंजाब में लगा था। आप याद रखिएगा पहली बार आर्टिकल 356 कहाँ लगा था? तो पहली बार पंजाब में। आ गया समझ में?
ठीक है, तो याद रखिएगा कि राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगता है, आर्टिकल 356। ठीक है, अब विधानसभा विघटन क्यों होता है? तो कभी-कभी होता है क्या है, मुख्यमंत्री त्यागपत्र दे दें, मुख्यमंत्री त्यागपत्र दे देंगे तो विधानसभा विघटित हो सकता है, या फिर संवैधानिक विफलता के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाए तो उस सिचुएशन में भी विधानसभा का विघटन हो जाएगा। सत्ताधारी दल जो है बहुमत खो दे, ठीक है, तो सत्ताधारी दल अगर बहुमत खो देगा तो उससे भी तो विधानसभा का विघटन हो जाएगा, है ना। तो याद रखिएगा विभिन्न परिस्थितियों में विधानसभा की अवधि 5 वर्ष से आगे बढ़ाई जा सकती है, याद रखना है। और संविधान का अनुच्छेद 172 यह व्यवस्था करता है कि अनुच्छेद 352 के तहत देश के किसी भी भाग में आपातकाल की घोषणा की जा सकती है, आप याद रखेंगे। आ गया समझ में? और एक, एक सवाल आप पढ़े होंगे कि बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है। बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 द्वारा विधानसभा की अवधि 5 साल से बढ़ाकर 6 साल कर दिया गया था, लेकिन फिर चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा 1978 ईस्वी में फिर विधानसभा का जो कार्यकाल है उसको घटाकर 5 साल कर दिया जाता है। ठीक है, तो पूछेगा तो आपको याद रखना होगा। ठीक है, अगला सवाल, which of these states has a legislative council, इनमें से किस राज्य में विधान परिषद है? इस सवाल को वीवीआई कीजिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। कौन सा ऐसा राज्य है जहां पर विधान परिषद है? दूसरा सवाल पूछ देगा इसी में कि कौन सा राज्य है जहां पे विधान परिषद नहीं है। ठीक है, समझ में आया? तो ये सवाल आपसे पूछेगा तो आंसर कीजिएगा, आंसर क्या होगा? ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि विधान परिषद का गठन और विघटन, ठीक है, यानी विधान परिषद का निर्माण जो है, ठीक है, विधान परिषद का निर्माण या विधान परिषद का उत्सादन किस अनुच्छेद के तहत होता है? तो आपको याद रखना है कि विधान परिषद का निर्माण या विधान परिषद का समाप्ति अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, आर्टिकल 169 के अनुसार विधान परिषद का निर्माण या आ, बोल सकते हैं कि समाप्ति होता है। ठीक है, और याद रखेंगे राज्य द्वारा विधानसभा के दो तिहाई बहुमत से विधान परिषद के गठन तथा उत्साद का संकल्प पारित कर संसद के पास भेजा जाता है, क्योंकि विधान परिषद के निर्माण व समाप्ति की अंतिम शक्ति संसद के पास है। आया समझ में? तो आपसे ये सवाल भी पूछेगा कि विधान परिषद को कौन समाप्त कर सकता है, कौन निर्माण कर सकता है। ठीक है, तो आप याद रखिएगा विधान परिषद का निर्माण या फिर विधान परिषद की समाप्ति आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के अनुसार संसद कर सकता है। आया समझ में? तो संसद द्वारा विधान परिषद का निर्माण किया जा सकता है और संसद द्वारा विधान परिषद का समाप्ति भी किया जा सकता है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार। ठीक है, आया समझ में? तो याद रखिएगा। और यहाँ पे ये भी याद रखिएगा, आपसे पूछेगा कि राज्य अपनी इच्छानुसार चाहे तो विधान परिषद का निर्माण करे अथवा न करे, किस आर्टिकल में कहा गया है? तो अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में कहा गया है।
ठीक है, ऐसा भी बहुत सारा राज्य है जहां पर पहले विधान परिषद था लेकिन वर्तमान में विधान परिषद नहीं है, तो ये भी पूछेगा तो आप याद रखें। जैसे पंजाब, पंजाब में पहले विधान परिषद था, अभी नहीं है। पश्चिम बंगाल में पहले विधान परिषद था एक समय, बाद में हटा दिया गया। ठीक है, तो ये चीज़ होता है। जैसे अभी हम लोग पढ़ रहे थे ना जम्मू कश्मीर के बारे में, तो जम्मू कश्मीर में भी हटा दिया है। समझ में आ रहा है। तो वर्तमान में कितने राज्यों में विधान परिषद है, तो आपको याद रखना है विधान परिषद वर्तमान में कितने राज्यों में, छः राज्यों में। ठीक है, तो आपको याद रखना है वर्तमान में छः राज्यों में विधान परिषद है। आ गया समझ में, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो विधान परिषद का निर्माण या फिर समाप्ति अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत संसद करता है। तो याद रखिएगा वर्तमान में छः राज्यों में विधान परिषद है। कौन कौन सा राज्य है, तो एक तो आप याद रखिएगा, ठीक है, एक कौन सा होगा, एक तो तमिलनाडु। तमिलनाडु में क्या है, विधान परिषद है या नहीं है, आंसर क्या होगा बताएंगे आंसर। ठीक है, ठीक है, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है आंध्र प्रदेश। ठीक है, इसमें आपसे पूछा है इनमें से किस राज्य में विधान परिषद है, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका आंध्र प्रदेश। ठीक है, जिनका भी आंसर है आंध्र प्रदेश बिल्कुल सही है। याद रखना है कि आंध्र प्रदेश में विधान परिषद है, बाकी इन तीनों में विधान परिषद नहीं है। तो अब देखिए यहाँ पे सवाल क्या पूछा गया कि छः राज्य में विधान परिषद है, समझ में आया, छः राज्यों में विधान परिषद है। पहला तो आंध्र प्रदेश हो गया आपका। दूसरा याद रखिएगा बिहार, बिहार में भी क्या है, विधान परिषद है। ठीक, कर्नाटक, कर्नाटक में भी विधान परिषद है, नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। कर्नाटक में भी विधान परिषद है, पूछेगा तो कर्नाटक में भी विधान परिषद है। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में भी विधान परिषद है। तो कितना राज्य हो गया, ठीक है, तीन और एक चार, महाराष्ट्र में भी है। और एक याद रखना है तेलंगाना, तेलंगाना में भी क्या है, तो याद रखना है तेलंगाना में भी विधान परिषद है। और हम लोग शुरू में पढ़े थे कि उत्तर प्रदेश में, तो यूपी भी याद रखना है। आया समझ में? तो याद रखना है कि वर्तमान में छः राज्यों में विधान परिषद है, बिहार, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश। आ गया समझ में? और विधान परिषद का गठन या फिर समाप्ति अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार संसद कर सकता है, याद रखिएगा। एक ही चीज़ को दो तीन बार बताएं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, अगर सुनिएगा तो सुन सुन के भी याद हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ से सवाल क्या बनेगा, विधान परिषद कैसा सदन है। अभी हम लोग पढ़ रहे थे विधानसभा, तो विधानसभा तो विघटित हो सकता है, आपको पता है कि विधानसभा को समय से पहले हम लोग विघटित कर सकते थे, लेकिन विधान परिषद क्या एक अस्थायी सदन है? तो ये सवाल पूछेगा, विधान परिषद कैसा सदन है, तो विधान परिषद अस्थायी सदन है। अस्थायी सदन है मतलब भंग नहीं होगा, तो आप याद रखिएगा विधान परिषद भंग या फिर विघटन। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि विधान परिषद एक अस्थायी सदन है, भंग विघटन नहीं होता है। आया समझ में? तो विधान परिषद एक अस्थायी सदन है, इसलिए विधान परिषद का भंग या विघटन नहीं होता है, आपको याद रखना है। और ये किस अनुच्छेद में कहा गया है, तो अनुच्छेद एक सौ बहत्तर में कहा गया है कि विधान परिषद एक अस्थायी सदन है और विधान परिषद कभी भी विघटित नहीं हो सकता है। प्रत्येक दो साल एक तिहाई सदस्य जो हैं वो रिटायर होते हैं और उतने ही नए सदस्यों का निर्वाचन विधान परिषद में होता है। आया समझ में? तो विधान परिषद कभी भी विघटित नहीं होता है, यह एक अस्थायी सदन है और प्रत्येक दो साल में एक तिहाई सदस्य रिटायर होते हैं और उतने ही सदस्य नए सदस्य जो है आते हैं, याद रखेंगे। और विधान परिषद का कार्यकाल कितना होता है? तो कार्यकाल छः साल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो विधान परिषद का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष। विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है, आपको याद रखना है। आ गया समझ में? तो क्लास को एक बार फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिएगा। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम एज तीस साल होना चाहिए, ठीक है। कंपैरिजन करके पढ़िएगा, विधानसभा के लिए पच्चीस साल चाहिए था, विधान परिषद के लिए तीस साल चाहिए, ठीक है। आया समझ में? और राज्यसभा के लिए भी तीस साल चाहिए, आपको याद रखना है, ठीक है। तो क्लास को फटाफट एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि क्लास को थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके। अगला सवाल, under which of these articles the legislative council was constituted और कैन बी टर्मिनेटेड। अभी तुरंत बताए हैं, आपसे पूछ रहा है किस अनुच्छेद के अनुसार विधान परिषद का गठन या उसे समाप्त किया जा सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, विधान परिषद का गठन या विधान परिषद की समाप्ति किस अनुच्छेद के द्वारा होता है? तो याद रखना है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार विधान परिषद का गठन या समाप्ति की जा सकती है, याद रखिएगा, ठीक है। Who appoints the जजेज of the Supreme Court of India? Bharat के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? आंसर कीजिएगा, भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो काफ़ी मतलब काफ़ी अच्छा सवाल है। तो भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करते हैं? आप फटाफट आंसर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो आंसर कीजिए, भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करते हैं? याद आया? तो याद रखना है कि भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। तो काफ़ी आसान सवाल था, तो याद रखिएगा राष्ट्रपति जी के द्वारा भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है, ठीक है। समझ में आया? अब देखिए यहाँ से सवाल क्या बनता है, उच्चतम न्यायालय से और उच्च न्यायालय से दोनों से सवाल आपका बनता है। तो सबसे पहले तो आपसे पूछेगा आर्टिकल किस में है, ठीक है। उच्चतम न्यायालय का गठन जो होता है ये किस आर्टिकल के तहत होता है? तो आंसर कमेंट कीजिए, उच्चतम न्यायालय का गठन यानी सुप्रीम कोर्ट का गठन किस आर्टिकल के तहत होता है, ठीक है, याद है? तो याद रखना है सुप्रीम कोर्ट का गठन, उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का गठन अनुच्छेद 124 के अनुसार। याद रखिएगा भाग चार, भाग चार के अनुच्छेद 124, भाग चार के अनुच्छेद 124 के अनुसार सुप्रीम कोर्ट का गठन किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। आया समझ में? और ये भी याद रखना है कि उच्चतम न्यायालय आवश्यकता पड़ने पर राष्ट्रपति को सलाह देता है अनुच्छेद 143 के अनुसार। तो कभी-कभी पूछता है कि उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट जो है आवश्यकता पड़ने पर राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है किस अनुच्छेद के अनुसार, तो आर्टिकल 143 के अनुसार। तो सुप्रीम कोर्ट का गठन आर्टिकल वन आर्टिकल 124 के अनुसार किया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट का गठन अनुच्छेद 124 आप याद रखिएगा। आया समझ में? और ये भी याद रखना है कि भारत के मूल संविधान में अनुच्छेद 124 के अनुसार भारत का एक सर्वोच्च न्यायालय होगा एवं इसके मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त सात अन्य न्यायाधीश होंगे। ये पहले का है जब मूल संविधान हुआ था, तो याद रखना है मूल संविधान के समय में आठ मुख्य न्यायाधीश हुआ करते थे, ठीक है, मतलब आठ न्यायाधीश हुआ करते थे सुप्रीम कोर्ट में। ऐसे याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट में आठ जज हुआ करते थे। कब? मूल संविधान में। समझ में आया? तो मूल संविधान में आठ जज हुआ करते थे, लेकिन वर्तमान में कितने जज हैं पूछ देगा आपसे, तो याद रखिएगा मूल संविधान में सुप्रीम कोर्ट में आठ जज हुआ करते थे, लेकिन वर्तमान में कितने जज हैं हम नीचे लिख देते हैं, ठीक है। तो वर्तमान में आपको याद रखना है चौंतीस जज हैं, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट में जज कितने हैं तो आपको याद रखना है वर्तमान में कितने जज हैं, चौंतीस जज हैं। तो एक तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं आप जानते हैं, और तैंतीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। तो आप याद रखिएगा एक मुख्य न्यायाधीश और तैंतीस अन्य न्यायाधीश मिलकर टोटल चौंतीस न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट में। समझ में आया? तो वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में चौंतीस न्यायाधीश हैं, लेकिन जब संविधान बना था उस संविधान में मूल, मूल संविधान में सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या आठ थी। आया समझ में? तो याद रखिएगा मुख्य न्यायमूर्ति को लेकर मूल संविधान में न्यायाधीशों की संख्या आठ थी, जिसे संसद द्वारा समय समय पर बढ़ाया गया और वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में चौंतीस न्यायाधीश हैं, याद रखेंगे। आ गया। इसके अलावा देखिए यहाँ पे सवाल बनता है हाई कोर्ट से भी सवाल। तो हाई कोर्ट पूछेगा आपसे कि हाई कोर्ट का गठन, दोनों में कंफ्यूजन होता है, सुप्रीम कोर्ट का गठन और हाई कोर्ट का गठन में, राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश और राज्यपाल द्वारा अध्यादेश में, इसलिए हम आपको बता दिए थे कि रिलेट करके आप याद रखिएगा। तो या, याद रखना है कि हाई कोर्ट का गठन किस अनुच्छेद के द्वारा होता है, तो याद रखना है अनुच्छेद 214, अनुच्छेद अनुच्छेद 214 के अनुसार हाई कोर्ट का गठन होता है, ठीक है। तो अनुच्छेद 214 के अनुसार हाई कोर्ट का गठन होता है, आप याद रखिएगा। और यह भी याद रखना है कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही हाई कोर्ट हो सकता है। जिस प्रकार हम लोग पढ़े थे कि दो या दो से एक ही व्यक्ति जो है वो दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बन सकता है, है ना, दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल एक ही आदमी बन सकता है। तो वैसे ही एक ही हाई कोर्ट दो या दो से अधिक राज्यों के लिए भी हो सकता है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो हाई कोर्ट का गठन अनुच्छेद 214। वर्तमान में कितना हाई कोर्ट है, तो वर्तमान में 25 हाई कोर्ट है। आया समझ में? तो वर्तमान में कितना हाई कोर्ट है, तो आपको याद रखना है कि वर्तमान में 25 हाई कोर्ट है। वर्तमान में 25 हाई कोर्ट है, आपको याद रखना है, ठीक है, समझ में आया। और ये भी याद रखेंगे कि 25वें उच्च न्यायालय के रूप में तेलंगाना के लिए हैदराबाद में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई है। इससे पहले 1 जनवरी 2019 से पहले तक आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना दोनों का एक ही न्यायालय था। लेकिन अभी क्या है, 25वां हाईकोर्ट अगर पूछ देगा तो आप याद रखिएगा 25वां हाईकोर्ट, वर्तमान में कितना हाईकोर्ट है, 25वां हाईकोर्ट है। कौन सा, तो हैदराबाद हाईकोर्ट याद रखिएगा। समझ में आ रहा है? तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखिएगा। 25वां हाईकोर्ट कौन सा है, तेलंगाना हाईकोर्ट बोल सकते हैं या हैदराबाद हाईकोर्ट बोल सकते हैं, तो हैदराबाद हाईकोर्ट, ठीक है। तो याद रखना है कि 25 उच्च न्यायालय है और 25वां उच्च न्यायालय के रूप में तेलंगाना के लिए हैदराबाद में हाईकोर्ट का स्थापना किया गया। तो 25वां हाईकोर्ट कौन सा हो गया, हैदराबाद हाईकोर्ट, ठीक है। और ये भी याद रखना है 7 ऐसा हाईकोर्ट है जो दो या दो से अधिक राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश के लिए काम करता है, ठीक है। आ रहा है समझ में? तो याद रखिएगा, पूछ सकता है। अब देखिए हाई कोर्ट से सवाल पूछेगा कि भारत में पहला हाई कोर्ट कब बनाया गया था, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि अठारह सौ बासठ में भारत में हाई कोर्ट बना था और एक साथ 3 हाई कोर्ट बना था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आपसे पूछेगा कलकत्ता हाई कोर्ट का निर्माण कब हुआ, बम्बई हाई कोर्ट का निर्माण कब हुआ, ठीक है, बम्बई, बम्बई हाई कोर्ट का निर्माण कब हुआ, या मुंबई भी बोल सकते हैं। इसके अलावा एक था कलकत्ता, बम्बई और मद्रास, ठीक है, तो मद्रास हाई कोर्ट। तो तीनों का निर्माण कब हुआ था, अठारह सौ बासठ में। तो इसलिए रिलेट करके लिख लीजिएगा कि अठारह सौ बासठ ईस्वी में कलकत्ता, बम्बई और मद्रास हाईकोर्ट का गठन किया गया था। और भारत का सबसे पुराना हाईकोर्ट बोलेगा तो आपको याद रखना है कि कलकत्ता हाईकोर्ट सबसे पुराना है, क्योंकि अठारह सौ बासठ में ही बना, लेकिन ये थोड़ा पहले बना, तो सबसे पुराना हाईकोर्ट। तो अगर आपसे पूछेगा भारत का सबसे पुराना हाईकोर्ट कलकत्ता हाईकोर्ट है, कब बना, अठारह सौ बासठ में। और अठारह सौ बासठ में ही कलकत्ता, बम्बई और मद्रास में हाईकोर्ट बनता है, आप याद रखिएगा। आया समझ में? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। अब कुछ और सवाल पॉइंट बता रहे हैं जो एग्जाम में आपका पूछता है, ठीक है। आपसे पूछेगा दादरा और नागर हवेली किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, याद है आपको? दादरा एवं नागर हवेली और दमन एवं दीव, दादरा एवं नागर हवेली, दमन एवं दीव, नाम बहुत बड़ा है, आप समझ सकते हैं, तो याद रखेंगे दमन और दीव किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, पता है आपको ये कहाँ पे है? तो मुंबई के पास में है, ठीक है, गुजरात के पास में है बोल सकते हैं। तो दादरा एवं नागर हवेली, दमन एवं दीव, तो याद रखना है ये किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आएगा, बम्बई हाईकोर्ट के अंतर्गत आएगा, क्योंकि पड़ोस में ही रहेगा ना हाईकोर्ट। तो याद रखना है बम्बई हाईकोर्ट के अंतर्गत गोवा आता है, महाराष्ट्र आता है। गोवा तो आप बना ही सकते हैं कि बम्बई हाईकोर्ट के अंतर्गत गोवा आता है, महाराष्ट्र आता है, दादरा एवं नागर हवेली, दमन एवं दीव आता है, ठीक है। अब आपसे पूछ सकता है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, तो जहाँ पे अंडमान और निकोबार होगा उसी के पड़ोस में होगा। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह आपसे पूछेगा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, तो आंसर कीजिएगा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि पश्चिम बंगाल और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह ये किसके अंतर्गत आता है? कलकत्ता हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो कलकत्ता हाईकोर्ट के अंतर्गत पश्चिम बंगाल और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह आता है, ठीक है। तो आपको याद क्या रखना है, ये याद रखना है, पश्चिम बंगाल वाला याद नहीं रखना है, क्योंकि आप तो समझ ही रहे कलकत्ता तो पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है पुदुचेरी किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पुदुचेरी आपको याद रखना है कि पुदुचेरी किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, तो मद्रास हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है। मद्रास है नहीं, तमिलनाडु है ना, तो मद्रास हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है पुदुचेरी, आप याद रखिएगा। आ गया समझ में। और इसके अलावा पूछ सकता है एक सवाल कि पंजाब और हरियाणा, तो पंजाब और हरियाणा के लिए हाईकोर्ट है, आप जानते हैं पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट जो है वो पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के लिए है, ठीक है। गुवाहाटी हाईकोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा, इसको नोट कर लीजिएगा। गुवाहाटी हाईकोर्ट के अंतर्गत कौन कौन सा क्षेत्र आएगा, एक तो असम आएगा, क्योंकि आप जानते हैं असम में ही गुवाहाटी है, तो गुवाहाटी हाईकोर्ट के अंतर्गत कौन कौन सा आएगा राज्य, तो एक तो असम, असम तो आपको याद ही रहेगा। दूसरा याद रखना नागालैंड, नागालैंड किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आएगा, तो नागालैंड गुवाहाटी हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है। मिजोरम किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, मिजोरम गुवाहाटी हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है। और अरुणाचल प्रदेश, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखिएगा नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश गुवाहाटी हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है। आया समझ में? तो याद रखिएगा असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश गुवाहाटी हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है। लक्षद्वीप किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, तो याद रखना है लक्षद्वीप, लक्षद्वीप केरल हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है, ठीक है। लक्षद्वीप किस हाईकोर्ट के अंतर्गत आएगा, तो केरल हाईकोर्ट के अंतर्गत आएगा, ठीक है। केरल हाईकोर्ट के अंतर्गत आता है लक्षद्वीप, याद रखिएगा। तो क्लास को फटाफट एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे क्लास का लाभ उठा सके। तो प्लीज़ क्लास को सपोर्ट कीजिए आप लोग। अगला सवाल, at what age do Supreme Court जजेस रिटायर, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? तो आंसर कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट के जज किस आयु में रिटायर होते हैं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा सवाल है, आंसर कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट के जज किस आयु में रिटायर होते हैं, ठीक है। तो आंसर कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट के जज किस आयु में रिटायर होते हैं, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा, पैंसठ वर्ष, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो याद रखना है पैंसठ वर्ष सही आंसर है। तो याद रखना है सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश पैंसठ साल में रिटायर होते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए न्यूनतम आयु का कोई मतलब क्राइटेरिया नहीं है कि न्यूनतम एज कितना होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए, ठीक है। लेकिन एक बार नियुक्ति होने के बाद पैंसठ साल में वो रिटायर होते हैं। आया समझ में? तो याद रखना है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो पैंस सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं वो पैंसठ वर्ष में रिटायर हो जाते हैं, ठीक है। और इनका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए, तो क्वालिफिकेशन कभी पूछेगा तो याद रखना है कि वह किसी भी उच्च न्यायालय अथवा दो या दो से अधिक न्यायालय में लगातार कम से कम पाँच वर्षों तक न्यायाधीश के रूप में काम कर चुके हों, किसी उच्च न्यायालय या न्यायालय में लगातार दस वर्षों तक अधिवक्ता रह चुके हों, ठीक है। तो ये सब क्राइटेरिया होता है। तो याद रखिए सही आंसर क्या होगा, पैंसठ वर्ष आप याद रखेंगे, ठीक है।
और आप जानते हैं कि रिट जारी करता है कौन? सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है। आपको याद है पांच प्रकार का रिट होता है। और रिट कौन जारी करता है? एक तो सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है और दूसरा हाई कोर्ट भी रिट जारी करता है, है ना। हाई कोर्ट भी रिट जारी करता है और सुप्रीम कोर्ट भी रिट जारी करता है। तो आपसे अनुच्छेद पूछ सकता है, तो अनुच्छेद 32 के अनुसार सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है। आप जानते हैं संवैधानिक उपचार का अधिकार अनुच्छेद 32 में उल्लेखित है, तो याद रखना है सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के अनुसार रिट जारी करता है। लेकिन हाई कोर्ट रिट जारी कब करेगा? तो आर्टिकल 226 के अनुसार। क्यों लिखें? क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है तो हम सोचे बता देते हैं आपको। अनुच्छेद 226 के अनुसार याद रखना है हाई कोर्ट जो है अनुच्छेद 226 के अनुसार रिट जारी करता है, पांच प्रकार का रिट जारी करता है। लेकिन वहीं सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 32 के अनुसार पांच प्रकार का रिट जारी करता है। आ गया समझ में? और अनुच्छेद 32 को आप जानते हैं कि संविधान की आत्मा और हृदय कहा है भीमराव अंबेडकर जी ने। आ गया समझ में? ठीक है, तो आर्टिकल 32 के तहत रिट जारी करता है सुप्रीम कोर्ट, आर्टिकल 226 के अनुसार रिट जारी करता है हाई कोर्ट। ठीक, अगला सवाल, who was the first women जज of the Supreme Court? Supreme Court की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? तो आपको बताना है कि सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी। ठीक है, तो आंसर कमेंट कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी? याद आया आंसर? तो सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही, श्रीमती एम एस फातिमा बीबी। ठीक है, तो याद रखना है सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी? तो याद रखना है सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला महिला जज थी एम एस फातिमा बीबी। तो याद रखिएगा सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल, on what are the salaries and allowances on the जजेस of the Supreme Court charged? मतलब सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते किस पर भारित होते हैं? यानी सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं उनको वेतन और भत्ता कहाँ से मिलता है? तो यही सवाल है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को वेतन और भत्ता किनके द्वारा प्राप्त होता है, यानी कहाँ से प्रदान किया जाता है? तो आंसर कीजिएगा, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को वेतन और भत्ता कहाँ से दिया जाता है। ठीक है, तो देखिए आप समझ सकते हैं आंसर क्या होगा। आपको बस दो जगह कन्फ्यूज़न हो रहा होगा, एक तो रिजर्व बैंक तो ये क्यों देने जाएगा, है ना, ये तो ऐसे गलत हो जाएगा, वित्त आयोग भी ऐसे गलत हो जाएगा, बस इन्हीं दोनों में आपको कन्फ्यूज़न हो रहा होगा। तो याद रखना है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ता भारत की संचित निधि के द्वारा दिए जाते हैं। आया समझ में? तो भारत की संचित निधि के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को वेतन और भत्ता दिया जाता है, तो याद रखिएगा। ठीक है, किसके द्वारा? संचित निधि के द्वारा, कंसोलिडेटेड फंड के द्वारा। अब किस अनुच्छेद में उल्लेख है पूछता है ये भी, तो अनुच्छेद याद रखना है 266, दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है। ये अनुच्छेद 266 में है और आकस्मिक निधि अनुच्छेद 267 में है, तो आराम से याद हो जाएगा। संचित निधि पहले आएगा, उसके बाद आकस्मिक निधि आएगा दो सौ याद रखना है दो सौ सड़सठ में आकस्मिक निधि आएगा और संचित निधि दो सौ छियासठ में आएगा, ठीक है। तो संचित निधि पहले आएगा, फिर से लिख दे रहे हैं हम, संचित निधि पहले आएगा, पहले जमा करेंगे पैसा, तो इसलिए अनुच्छेद पहले वाला अनुच्छेद जो आएगा संचित निधि का आएगा। याद कैसे रखिएगा, अगर भूल जाइएगा तो याद कैसे रखिएगा, देखिए पहले पैसा जमा करेंगे, संचित करेंगे, तो पहले वाला जो आर्टिकल होगा वो संचित निधि से जुड़ा होगा और बाद वाला जो आर्टिकल आएगा वो आकस्मिक निधि से जुड़ा हुआ होगा। समझ में आया? कभी अचानक कुछ घटना हो जाता है आकस्मिक निधि, तो उसके लिए पैसा रखना होगा, तो उसके लिए पहले पैसा जमा करेंगे तो संचित निधि आएगा छियासठ में और आकस्मिक निधि आएगा दो सौ सड़सठ में। आ गया समझ में? तो याद रखिएगा भारत की संचित निधि अनुच्छेद दो सौ छियासठ के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ता दिए जाते हैं। तो सही आंसर क्या होगा? Consolidated fund of India. संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में संचित निधि का प्रावधान है। संचित निधि से धन संसद में प्रस्तुत अनुदान मांगों के द्वारा व्यय किया जाता है। राज्यों को करों, कर यानी टैक्स एवं शुल्क में से उसका अंश देने के बाद जो धन बचता है उसको निधि में डाल दिया जाता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, महाने महालेखा एवं नियंत्रक परीक्षक मतलब कैग जो होते हैं, ठीक है, उनको भी वेतन इस वेतन और भत्ता इसी के द्वारा दिया जाता है। यानी संचित निधि से ही राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, कैग और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को वेतन और भत्ता दिया जाता है। आ गया समझ में? ठीक है, तो संचित निधि सही आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, भारत की आकस्मिक निधि। तो आकस्मिक निधि का उल्लेख कब होगा? तो आर्टिकल दो सौ सड़सठ में होगा, अभी पढ़ें तो आपको याद रखना है कि संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अनुसार भारत सरकार एक आकस्मिक निधि की स्थापना करेगा। क्यों? क्योंकि कभी-कभी इमरजेंसी हो जाता है ना, कभी भूकंप आ गया, कभी कुछ हो गया, ठीक है, तो उस सिचुएशन में पैसे का जरूरत पड़ेगा, इसलिए तो याद रखना है कि आकस्मिक निधि में जमा पैसा यानी आकस्मिक निधि में पैसा जमा किया जाता है और इस एक प्रक्रिया के द्वारा इसमें पैसा खर्चा किया जाता है। यानी आकस्मिक निधि में जो पैसा जमा होता है उसको प्रक्रिया के द्वारा खर्चा किया जाता है। संसद की स्वीकृति के बिना इसमें से पैसा नहीं निकाला जा सकता है। समझ में आया? तो आकस्मिक निधि का पैसा जमा ही किया जाता है इमरजेंसी के लिए, ठीक है, समझ में आ रहा है? इमरजेंसी के लिए पैसा जमा किया जाता है, इसलिए संसद की अनुमति के बिना इस फंड में से पैसा नहीं वेस्ट किया जाता, नहीं निकाला जाता, नहीं खर्चा किया जाता। लेकिन विशेष परिस्थिति में राष्ट्रपति द्वारा इस पैसे को निकाला जा सकता है। यानी कभी भूकंप आ गया, कभी बाढ़ आ गया, कभी कभी कुछ हो गया है ना, तो उस सिचुएशन जैसे कोरोना वायरस आ गया तो महामारी हो गया है ना, तो उस सिचुएशन में राष्ट्रपति जी के द्वारा आकस्मिक निधि में जो पैसा है उसको निकाला जा सकता है, आपको याद रखना है। आया समझ में? तो सबसे इंपॉर्टेंट तो ये बनेगा, संसद की अनुमति के बिना निकाला खर्चा नहीं हो सकता है। समझ के पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। संसद की अनुमति के बिना व्यय नहीं होता है, खर्चा नहीं होता है।
ठीक है, लेकिन राष्ट्रपति जो है ये निकाल सकते हैं कभी जब अचानक कुछ प्राकृतिक आपदा वगैरह हो जाता है तो उस सिचुएशन में। आ गया समझ में? तो क्लास को फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे वित्त आयोग लिखा है और एक लिखा है रिजर्व बैंक। तो रिजर्व बैंक का गठन कब हुआ था, कमेंट कीजिएगा, रिजर्व बैंक का गठन कब हुआ था। आरबीआई आप जानते हैं, आरबीआई को आरबीआई को क्या कहा जाता है, बैंकों का बैंक कहा जाता है। आरबीआई का गठन हिल्टन यंग आयोग की सिफारिश पर हुआ था। आपको याद रखना है, आरबीआई का गठन हिल्टन यंग आयोग की सिफारिश पर हुआ था। ठीक है, हिल्टन यंग आयोग की सिफारिश पर आरबीआई का गठन किया गया था। अब आरबीआई का गठन कब किया गया था, आज ही पढ़ाए हैं ये सवाल आपको और बहुत बार पढ़ा चुके हैं। तो आरबीआई का गठन कब किया गया था, तो आपको याद रखना है कि आरबीआई का गठन, ठीक है, कब किया गया था, 1935 ईस्वी में। याद रखिएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गठन 1 अप्रैल 1935 को किया गया था। ठीक है, तो आरबीआई का गठन 1 अप्रैल 1935 को हुआ था। आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो आपको याद रखना है आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुंबई में है। लेकिन आरबीआई का पुराना हेडक्वार्टर पूछेगा, आरबीआई का पुराना हेडक्वार्टर कोलकाता या पहला हेडक्वार्टर, तो आपको याद रखना है आरबीआई का पहला हेडक्वार्टर कोलकाता था। लेकिन वर्तमान में आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो वर्तमान में आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है, आपको याद रखना है। आया समझ में? और आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो ये भी सवाल पूछता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था। तो याद रखिएगा 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का क्या हुआ था, राष्ट्रीयकरण हुआ था। आ गया समझ में? तो क्यों बताएं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीयकरण और स्थापना दोनों में कंफ्यूजन होता है। तो गठन याद रखना है, गठन 1 अप्रैल 1935 को हुआ था, लेकिन राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। आ गया समझ में? तो क्लास को फटाफट एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वित्त आयोग आर्टिकल 280 के तहत वित्त आयोग का गठन होता है, तो आप याद रखिएगा वित्त आयोग का गठन पूछेगा तो अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है। तो आपसे पूछेगा वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत होता है, तो अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है। और वित्त आयोग का गठन कौन करता है, तो राष्ट्रपति द्वारा। गठन वित्त आयोग के सदस्य और अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करते हैं, राष्ट्रपति द्वारा। तो याद रखिएगा वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति द्वारा होता है। वित्त आयोग के सदस्य या अध्यक्षों की अध्यक्ष या सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। वित्त आयोग में राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य होते हैं। तो ये भी समझ में आ गया। वित्त आयोग में टोटल कितना होगा, पाँच, एक अध्यक्ष, एक अध्यक्ष प्लस चार अन्य सदस्य। समझ में आ गया? तो ये भी आप याद रखिएगा कि वित्त आयोग में एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं, यानी टोटल पाँच व्यक्ति हो गए और उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, याद रखना है। और वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे, आप आंसर करेंगे तो आपको याद रखना है कि वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष थे के सी नियोगी। तो याद रखिएगा वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे, तो वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष थे के सी नियोगी। ठीक है, समझ में आ गया।
तो वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष थे के सी नियोगी, आप याद रखिएगा। वित्त आयोग के चौदहवें अध्यक्ष भी बहुत पूछता है, तो कमेंट कीजिएगा वित्त आयोग के चौदहवें अध्यक्ष कौन थे। वित्त आयोग के चौदहवें अध्यक्ष हाल ही में हटे हैं, तो वित्त आयोग के चौदहवें अध्यक्ष कौन थे? तो आपको याद रखना है वित्त आयोग के चौदहवें अध्यक्ष थे why we Reddy, why we Reddy. तो याद रखना है कि वित्त आयोग के चौदहवें अध्यक्ष कौन थे? Why we Reddy. ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछेगा। पहला के सी नियोगी, चौदहवां why we Reddy, तेरहवां विजय केलकर। ठीक है, और अभी कौन सा है? तो अभी याद रखना है पंद्रहवें पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है, तो वित्त आयोग के पंद्रहवें अध्यक्ष कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, तो आपको ये क्रम में पूछेगा, तो आप याद रखिएगा पहला, इसके बाद पंद्रहवां, चौदहवां और तेरहवां, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है आपको सीक्वेंस में बैठाने भी दे देता है। ठीक है, तो याद रखिएगा वित्त आयोग के पंद्रहवें अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। तो वर्तमान में वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो याद रखेंगे वर्तमान में वित्त आयोग का पंद्रहवां सेशन चल रहा है और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह है। ठीक है, तो क्लास को फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इंपॉर्टेंट सवाल था, उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ गया होगा। तो आपसे पूछा है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते किस पर भारित होते हैं? तो याद रखना है भारत की संचित निधि के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को वेतन और भत्ता दिया जाता है। तो उम्मीद करेंगे आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो आप क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को सपोर्ट कीजिएगा ताकि इस प्रकार का और भी क्लास आपके लिए रेगुलर हम करा सकें। और कोई भी डाउट होता है, कोई भी टॉपिक में परेशानी होता है तो आप लोग ऑफलाइन कमेंट करेंगे ताकि उस टॉपिक को हम करवा सकें। ठीक है, तो इसी के साथ आप सभी से विदा लेना चाहेंगे। आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय BSA, धन्यवाद।